जी मेरी शादी साथ दून 2014 को आशिश प्रियदर्शी से हुई थी मेरे ससूर एक रेटाइर डियाई जी है शादी में मेरे साथ ससूर उनके 15-20 रिष्टेदार मेरे पापा मम्मी मेरे 15-20 रिष्टेदार दिल्ली से शादी हुई थी रेडेसिन ब्ल्यू होटल से शादी के बाद मेरे साथ बहुत अच्छा सुलूख किया गया मतलब मैं लखनो गई शादी के बाद जहां मेरे ससुर जी 358 बटा 5 विरामकंड गोमतिनगर में रहते थे वहाँ गई मेरे साथ सब कुछ बहुत अच्छा था किसी तरह का कोई बुरा वेवार नहीं हुआ लेकिन जब मुझे बड़ी बेटी हुई 16 मार्च 2015 को तब से मेरे साथ बुरा वेवार होना शुरू किया है सबसे पहले तो उनको ये चीज़ कनफाम हो गई थी कि उनका लड़का ड्रिंक करता है वो 20 साल से ड्रिंक कर रहा है रेगुलर ड्रिंक करते हैं और स्मॉक भी डेली करते हैं तो उनके पिता जी को ये डाउट हो गया था कि मेरा लड़का लड़का पैदा करने लायक नहीं है तो उनके पिताजी का वेवार मेरे साथ एकदम पहले वो मुझसे बेटा-बेटा करके बात करते थे सड़नली उनका वेवार मेरे साथ चेंज हुआ फिर उन्होंने मुझे पहले तो अकेले में समझाना शुरू किया जब मेरी सास घर से बाहर जाती कि देखो ये सब करने में कोई मतलब नहीं है तुम एक चीज़ समझ जाओ कि अगर तुम्हें लड़का नहीं होगा तो तुम्हारी घर में इज़्जत नहीं होगी मेरी वाइफ बहुत उन्होंने पहले मुझे सास के खिलाब बढ़काया कि मेरी वाइफ तुम्हें घर से बाहर निकाल देगी तुम फिर कहां जाके रहोगी बोले यही पहली वाइफ के साथ उसने किया यही तुम्हारे साथ करेगी तो मैंने पूछा मैंने गा पापा आप बचाईए मैं क्या करूँ तो उनका ही कहना था कि लड़का होने से मतलब है, यह किसी को पता नहीं चलेगा कि लड़का कैसे हो रहा है, तो मैंने उनसे मुझे तब भी समझ में नहीं आया, जब उन्होंने मेरे साथ कुछ एक दो हरकते गलत की, तब मैंने मुझे बहुत अजीब लगा और मैं अपने र रिलेशन बनाने का दबाव डाल रहे थे, एक सिर्फ लड़का पैदा करने के लिए, नहीं मैंने इसकी शिकायत पुलिस में नहीं की, इसकी शिकायत पहले मैंने अपनी सास से की, फैमिली स्थर पे, जबकि सास मेरे अगेंस्ट सी, बेटी होने के बाद, लेकिन फिर भी करेंगी, क्योंकि वो भी एक महिला है, जब मैंने अपनी सास से शिकायत की, और सास का रुख भी मुझे ससुर जैसा ही दिखाई दिया, उसके बाद मैंने इसकी शिकायत अपने पती से की, तब पती ने मुझसे बोला कि नहीं पापा ऐसा नहीं कर सकते, तब उन्होंने मैं एक साल तब शादी के लखना हो रही हूं, एक साल बाद मुझे जब ये विवाद हुआ ससुर जी का, उसके बाद मुझे मेरे पती कानपूर E-block 195 पनकी वाले मकान में लेकर आ गए थे, जो मकान मेरे पती के नाम है, अब ये हुआ कि पती तब तक साथ में थे, लेकिन लेकिन जब पता चला कि मुझे एक और बेटी हो गई, और जब मेरे सास सुसन ने धमकाया कि तुम्हें प्रॉपटी में भी हिस्सा नहीं दिये जाएगा, तुमको लड़का तो पैदा हो नहीं रहा है, तुम्हारी वाइफ हमारी बात भी नहीं मान रही है, तो मेरे पती क प्रॉपपी चेंज हो गया, और वो मुझे माईके में दोनों बेटीओं के साथ छोड़कर भागा है,